Good morning children, Kusum ma'am की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा पांचवी की हिंदी की पाठ्यपुस्तक झिलमिल का पाठ 13 धरोहर के वर्ड मीनिंग करेंगे और क्वेश्चन आंसर और अन्य पूरी एक्टिविटीज़ समझेंगे। तो सभी बच्चे ध्यान से इसको करना और जितने भी इसमें क्वेश्चन आंसर हैं वो अपनी कॉपी में भी लिख लेना और याद करके अपनी मम्मी को सुना देना। देखिए, आइए शब्दों के अर्थ जानें। अनायास, अनायास यानी कि एकाएक या अचानक। आकर्षित, आकर्षित मतलब है लगाव होना, किसी के प्रति लगाव होना। जीवंत यानी कि जीता जागता। पांडुलिपि क्या होता है? पांडुलिपि पता है? हाथ से लिखी हुई रचना को पांडुलिपि कहा जाता है। पुरस्कृत, जिसे पुरस्कार मिला हो। प्रतिकृति यानी कि मूर्ति अथवा चित्र। वात्सल्य, वात्सल्य यानी कि संतान के प्रति प्रेम। हम अपनी संतान के प्रति जो प्रेम करते हैं उसको वात्सल्य कहा जाता है। शताब्दी यानी कि 100 वर्षों का समूह। संग्रहालय, संग्रहालय होता है वस्तुओं को संग्रह करने का स्थान। पाठ से अब देखिए इसके क्वेश्चन आंसर। पहला है, धरोहर संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो जब मैंने पाठ रीड करवाया था, मैंने आपको बताया था ना कि धरोहर संग्रहालय कहाँ है? कुरुक्षेत्र में। हम इसको कैसे लिखेंगे? हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, हरियाणा राज्य के कुरुक्षेत्र में स्थित है, या फिर ऐसे भी पूरा भी लिख सकते हैं। यहाँ आगे हम लिख सकते हैं धरोहर संग्रहालय हरियाणा राज्य के कुरुक्षेत्र में स्थित है। हमारा दूसरा क्वेश्चन है, संग्रहालय में कौन-कौन सी झांकियां देखने को मिलती है? रहन सहन, खान पान, पहनावा, मेले, त्योहार और रीति रिवाज की झांकियां देखने को मिलती है। हमारा तीसरा क्वेश्चन है, हरियाणा की एक विशेषता दूध दही का खाना है। इस संस्कृति को संग्रहालय में किस तरह से दर्शाया गया है? तो इसका उत्तर देखिए, इस संस्कृति को संग्रहालय के रसोई घर में देखा जा सकता है। यहाँ दूध मथती महिला की मूर्ति तथा बिलोनी, घिलड़ी, बोहिया आदि बर्तनों को दिखाया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हरियाणा की रसोई की क्या-क्या विशेषताएं बताई गई हैं? हरियाणा की रसोई में देशी घी की महक आती है।
यहाँ दूध मथती, बाजरा कूटती, अनाज पीसती, चूल्हे पर रोटी सेकती महिलाओं की मूर्तियाँ रसोई घर को सजीव बना देती हैं। आगे हमारा क्वेश्चन है, बावन कली के दामन की क्या विशेषता है? तो बच्चों बताओ, जब मैंने लेसन पढ़ाया था उसमें भी आया था ना, यह है कि इसका वजन पंद्रह किलो है और इसे दोनों तरफ से पहना जा सकता है। ये तो हो गए हमारे क्वेश्चन आंसर। अब आती है बात आपकी बात। पहला है, आपके घर में अपने पूर्वजों की कौन-कौन सी चीज़ें रखी हुई है, किन्हीं दो चीज़ों के बारे में बताएं। तो बच्चों, आपके घर में भी आपके पूर्वजों की भी काफ़ी चीज़ें मिलेगी। अगर आपको ना पता हो तो आपकी मम्मी से, पापा से पूछकर ज़रूर यहाँ पर आपको लिखना है कि आपके घर में कौन-कौन सी चीज़ें हैं, या फिर आप वीडियो के कमेंट में कमेंट भी करके बता सकते हैं कि हमारे घर में हमारे पूर्वजों ने ये ये चीज़ें रख रखी हैं। अब आगे है, पाठ में नगाड़े की बात की गई है, पता लगाएं कि नगाड़े को किन किन मौक़ों पर बजाया जाता है। तो नगाड़ों की बात हुई थी ना, मैंने आपको नगाड़े की फ़ोटो भी दिखाई थी। तो बच्चों बताओ, नगाड़े को किन किन मौक़ों पर बजाया जाता है, पता है आपको? नगाड़े मंदिर में भी बजते हैं, जब पूजा करते हैं और आरती की जाती है तब भी नगाड़े बजते हैं, और भी कई मौक़ों पर नगाड़े बजते हैं। आप अपने मम्मी पापा से ज़रूर पूछें, इस बारे में जानकारी लें और यहाँ पर आप लिख लें। आगे है पाठ से आगे, dharohar में खिलाड़ियों व स्वतंत्रता सेनानियों के छायाचित्र बने हैं। आप भी हरियाणा के विख्यात खिलाड़ियों की सूची बनाएं तथा उनके चित्र चार्ट पर चिपकाएं। तो आपको ये समझ आ गया होगा। dharohar में आपने खिलाड़ियों और स्वतंत्रता सेनानियों के छायाचित्र बने हुए देखे हैं ना, मैंने आपको फोटो भी दिखाई थी पाठ पढ़ाते टाइम। तो आपको क्या करना है, उन खिलाड़ियों की सूची बनानी है कि कौन-कौन से खिलाड़ी हैं उसमें, और उन्हें अपने चित्र चार्ट पर चिपकाना है। अगला है, dharohar में स्त्रियों को दामन पहने दिखाया गया है, दिखाया गया है ना। आपकी माताजी कौन सी पोशाक पहनती है? दोनों पोशाकों की समानता और असमानता के बारे में भी जानकारी प्राप्त करके चर्चा करें। तो आप जो है ये भी देखना कि आपकी मम्मी क्या पहनती है। हो सकता है आपकी मम्मी अब दामन ना पहनती हो, क्या पहनती हो? सलवार सूट या साड़ी, है ना? तो आपको यहाँ पर लिख भी देना है और उन दोनों पोशाक में, दामन में और जो आपकी मम्मी पहनती है उसमें क्या समानता है और क्या असमानता है, ये भी आपको बताना है। आगे है पढ़े, समझे व लिखें। इनका कैसा है इनका स्वाद, जरा चखकर बताएं स्वाद। तो हमें इनका स्वाद बताना है। छाछ, छाछ क्या होता है पता है? लस्सी। लस्सी तो सब बच्चे पीते हैं। कैसी होती है बताओ, इसका स्वाद कैसा होता है लस्सी का? छाछ का खट्टा, खट्टी होती है ना लस्सी, छाछ खट्टा। बाजरे की खिचड़ी नमकीन। लापसी, लापसी होती है मीठी। चूरमा, चूरमा भी बहुत सारे बच्चों का मनपसंद होता है, तो चूरमा बताओ कैसा होता है? मीठा। कढ़ी, कढ़ी कैसी होती है? खट्टी। गुलगुले कैसे होते हैं? मीठे। और राबड़ी मीठी। अब आगे हैं किसकी कब और कहाँ ज़रूरत, हमें कहाँ कहाँ ज़रूरत पड़ती है। देखिए यहाँ पर कुछ शब्द दे रखे हैं, इनके बारे में हमें बताना है। बिलोनी क्या होती है? बिलोनी पता है? दही बिलोने के लिए। किस लिए ज़रूरत होती है इसकी? दही बिलोने के लिए। बिलोनी की क्या होती है बिलोनी? एक घड़े की तरह, घड़े का तो जो आगे से मुंह होता है वो थोड़ा छोटा होता है, लेकिन बिलोनी का जो आगे का ऊपर का जो हिस्सा होता है वो थोड़ा बड़ा होता है, इसमें दही बिलोते हैं। अब आगे है घिलड़ी, घी रखने का बर्तन। बोहिया, बोहिया क्या होता है? रोटियां रखने की टोकरी। बुखारी, बुखारी क्या होता है पता है? अनाज रखने का स्थान, जहाँ पर हम खाने के लिए अनाज रखते हैं उसको बुखारी बोलते हैं। बैलगाड़ी, बैल से चलने वाली गाड़ी को बैलगाड़ी कहते हैं। पालकी, पालकी का मतलब है डोली। अब आगे है पेज नंबर एटी नाइन, नवासी। इसमें है गंडासा। क्या होता है गंडासा पता है? गांव में जो बच्चे रहते हैं उन्होंने तो देख भी रखा है, है ना। गंडासा होता है चारा काटने का औजार। बीजना, बीजना क्या होता है? हाथ से हवा करने के लिए होता है ये बीजना। पंखी, पंखी भी हाथ से हवा करने के लिए होती है। जब बिजली नहीं होती है तो हम जो है पंखी से या बीजने से हाथ से हवा कर लेते हैं। टोकनी, टोकनी क्या होता है? पानी भरने का बर्तन होता है बच्चों। ये एक घड़े के जैसा होता है और ये पीतल का, स्टील का, तांबे का इस तरह से बर्तन हो सकता है। आगे है भाषा की बात।
गांव में महिलाएं सुबह सुबह दूध बिलोते हुए गीत गाती हैं। इस वाक्य में दूध व गीत संज्ञा है तथा बिलोते हुए व गाती हुई क्रियाएं हैं। इसी तरह निम्नलिखित वाक्यांशों से संज्ञा व क्रिया छांट कर लिखें। आपको आया समझ में क्या बात है, क्या कहा गया है यहाँ पर कि गांव में सुबह सुबह दूध बिलोते हुए गीत गाती हैं। तो इसमें जो है ना दूध और गीत ये तो संज्ञा है, और बिलोते हुए और गाती हुई क्रियाएं हैं। समझ में आई संज्ञा क्या होता है? पहले तो आप ये बताओ, किसी भी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम को क्या कहते हैं? किसी भी चीज़ का नाम है उसी को संज्ञा कहते हैं। और क्रिया किसे कहते हैं बताओ? क्रिया का मतलब होता है करना, काम का करना, जो भी काम हम करते हैं। जैसे बिलोना, हाथों से काम कर रहे हैं ना, ये बिलोने का भी। गाती हुई जैसे गाना, ये सारी क्रियाएं हैं। इसी तरह निम्नलिखित वाक्यांशों से संज्ञा और क्रिया छांट कर लिखनी है हमें। ये जो दे रखे हैं शब्द, इनसे इन ये वाक्यांश हैं बेटा, इन वाक्यांशों से। वाक्यांश क्या होता है पता है आपको? वाक्य प्लस अंश, यानी कि वाक्य के हिस्से होते हैं, वो पूरे वाक्य नहीं होते हैं, इसी को वाक्यांश कहा जाता है। जैसे दही मथना, तो दही दही एक खाने की वस्तु का नाम है, इसलिए ये संज्ञा है, और मथना एक क्रिया है। दूध निकालना, दूध पीने की वस्तु का नाम है, इसलिए ये संज्ञा है, और निकालना जो है वो क्रिया है। रोटी सेकना, रोटी खाने की वस्तु का नाम है, संज्ञा है, और सेकना जो है वो क्रिया है, यानी काम जो करते हैं वो क्रिया होती है, तो ये सेकना क्रिया है। झूला झूलना, इसी तरह से झूला भी झूलने का जो है, झूला जो है नाम है, झूला जिस पर हम बैठकर झूलते हैं, और झूलना जो है वो क्रिया है। रथ हाँकना, रथ, रथ भी नाम है, इसलिए ये क्या है, संज्ञा है। और हाँकना यानी कोई काम करना, हाँकना, इसको चलाना रथ को, ये क्रिया है। चित्र बनाना, चित्र, चित्र संज्ञा है और बनाना क्या है, क्रिया है। फोटो खींचना, फोटो, फोटो जो है संज्ञा है और खींचना क्या है, क्रिया है। अब आगे देखिए, dharohar में ऐसे पत्थरों को भी स्थान दिया गया है। इस वाक्य में भी निपात है, देखो भी आया ना यहाँ पर, ऐसे पत्थरों को भी स्थान दिया गया, इस वाक्य में भी निपात है। इसी तरह ही, भी, तो, तक निपात कहलाते हैं। इनका प्रयोग करते हुए एक एक वाक्य बनाए। यहाँ पर हमें वाक्य बनाना है ही, ही से मेरे लिए खाना तुम ही बनाना।
इसमें देखो ही, यानी मेरे लिए खाना तुम ही बनाना। यहाँ पर ही क्या है? निपात। तो बच्चों, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगी, पूछ रही हूँ कि आपको पता है निपात क्या होता है? बताओ, निपात का क्या अर्थ होता है? निपात का वाक्य में कोई इनका अपना कोई अर्थ नहीं होता है। ये किसके साथ जुड़ते हैं? संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण या क्रिया के साथ लगकर उन्हें प्रभावशाली बना देते हैं। ठीक है, अब आगे है हमारा अगला निपात है भी। मैं भी बाजार जाऊंगी। तो, तो से है तुमने तो खाना नहीं खाया। तक, यह बस मेरे गांव तक जाती है। यह बस मेरे गांव तक जाती है। तो ये थे हमारे कुछ निपात। अब आप इनको याद भी कर लेना बच्चों। ये जो हैं क्वेश्चंस के रूप में एग्ज़ाम में भी पूछे जा सकते हैं कि निपात क्या होता है। तो सभी बच्चे अच्छी तरह से इनको याद कर लेना, ये चार पांच जो भी हैं। ठीक है, तो बच्चों ये हो गया हमारा पाठ 13 धरोहर। तो फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ मेरी वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखना और इसे लाइक और शेयर ज़रूर करना। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।